नमस्कार बच्चों, स्वागत है सभी लोगों का let's crack MP exam MP के नंबर वन यूट्यूब चैनल पे आप सभी बच्चों का तहे दिल से स्वागत करती है पूरी की पूरी टीम, और मैं Sanmati Jain पूरी टीम की तरफ से आप सभी का स्वागत करता हूं। सुबह मॉर्निंग की आठ बजे है और ये जो आठ बजे वाली क्लास है, सॉरी सॉरी आवाज नहीं आ रही होगी ना, अब आ गई होगी। आ, तो ये जो आठ बजे वाली क्लास है ना बच्चा लोगों, ध्यान रखें कि रेगुलर सदाबहार क्लास है। इसमें आपका करंट अफेयर कंप्लीट होता है, जीके कंप्लीट होता है, स्टेटिक जीके कंप्लीट होता है। दिन दुनिया घुमा के लाता हूँ, अमेरिका, यूएसए, स्पेन, थाईलैंड वगैरह सब जगह घूम लेते हैं हम आधे घंटे के अंदर, बहुत जगह घूम लेते हैं। और इसके साथ हम वहाँ के प्रधानमंत्री, राष्ट्रपति, राज्यपाल जो भी स्टेट के हैं, राजधानी, सब जगह जा आते हैं यार, कोई चीज छूटती नहीं है। जो रेगुलर बच्चे देख रहे हैं उनसे आप लोग चर्चा करें, उनको आनंद आ रहा है। बच्चा लोगों जो रेगुलर है सभी बताएं। बिल्कुल क्लास आज की रिकॉर्डिंग है, ध्यान रखना। क्यों है रिकॉर्डिंग? क्योंकि यार थोड़ा सा काम था, पर पूरा अंत तक बने हुए रहें और पूरी क्लास को देखें। सभी सब कुछ वैसा का वैसा ही रहेगा, चिंता नहीं करें। बिल्कुल आपके लिए पढ़ना बहुत महत्वपूर्ण है, मेरा लाइव होना नहीं होना ये महत्वपूर्ण नहीं है, आपका पढ़ना ज्यादा जरूरी है, याद रखें। जी हाँ, पटवारी का बैच कोर्स चल रहा है, हर सोमवार से शुक्रवार तक सभी क्लासेस चलती है सात बजे। और मेरा जो क्लास है पटवारी का जो बैच कोर्स है वो कोर्स मंगलवार को होता है, मैथ्स की क्लास। MPPSC टेस्ट सीरीज चल रही है। इसी के साथ बता दूं कि आप जुड़े हैं MPPSC व्यापम के साथ, प्रिपरेशन करें। Let's crack MPPSC in Vyapam, Unacademy largest learning platform, live quizzes, unlimited test series, unlimited classes, unlimited जो है पूरा प्रैक्टिस सेट, सब चीजें टॉप एजुकेटर के साथ मिलेगी। बस करना कुछ नहीं है, Unacademy लर्निंग ऐप मोबाइल में इंस्टॉल करें, फ्री है बिल्कुल। और डेमो के लिए आप स्पेशल क्लास सारी देख सकते हैं जो कि पांच बजे, जी हाँ, जो अभी करंट अफेयर देख रहे हैं ना बच्चों, वो शाम को सात छह बजे भी एक और क्लास होगी इस पे Unacademy लर्निंग ऐप पे। वहां और जो डिटेल आपको यहाँ नहीं मिल पा रही है, वैसे तो पूरा कवर किया है, पर जो स्पेशली मेंस वाले बच्चे हैं ना, ध्यान रखिएगा, आंसर राइटिंग जिनको लिखना है उनके लिए थोड़ा सा हर एक न्यूज को पूरा विस्तारित रूप से बताना पड़ेगा। तो वो छह बजे वाली क्लास अटेंड करें। मैथ्स के लिए शाम को पांच बजे क्लास है और करंट अफेयर के लिए शाम को छह बजे special class. MPPSC Vyapam goal select किया है, इसके अलावा भी दूसरी परीक्षा की तैयारी कर रहे हैं तो गोल वो सिलेक्ट कर लें। कोड SJLIVE यूज करें टेन परसेंट डिस्काउंट के साथ। कुछ भी डाउट आता है इस नंबर पे कॉल करें, कुछ भी डाउट आता है तो इसमें दस प्रतिशत डिस्काउंट आपको मिल जाएगा यहाँ पे SJLIVE कोड को यहाँ रेफरल कोड में अप्लाई करने पे। Then twenty four month and twelve month का पूरा कंप्लीट Subscription के लिए ध्यान रखें। ट्वेंटी फोर मंथ लेते हैं सात हजार पांच सौ साठ रुपए, यानी कि तीन सौ पंद्रह रुपया महीना, और पांच सौ पच्चीस रुपया महीना अगर एक, एक साल का लेते हैं। पीडीएफ मिलेगी, पीडीएफ मिलेगी, टेस्ट सीरीज मिलेगी, प्रैक्टिस सेशन मिलेगा, लाइव क्लासेस मिलेगी, regular every month new course मिलेगा, सब कुछ मिलेगा। अगर ये लेंगे आप पेड कोर्स तो ध्यान रखिए, ठीक है। चलिए इसी के साथ चालू करते हैं। आज का जो मोती है आपके सामने, वो मोती लेके आ रहा हूं। एक, एक सेकेंड, आज की तारीख है 8 अगस्त। जी हाँ, 8 अगस्त का न्यूज है। एक सेकेंड, एक सेकेंड यार बच्चों ना, पढ़ते पढ़ते याद मत किया करो यार, हिचकी आ जाती है। अभी सामने ही हूं मैं तुम्हारे यार, पढ़ा रहा हूं तो अब इतना क्या याद करना। चलो 8 अगस्त है और इसका पहला मोती है आपके सामने जो लेके आया हूं मैं। भारत संयुक्त राष्ट्र विकास साझेदारी निधि में भारत सरकार का 15 मिलियन अमेरिकी डॉलर से ज्यादा का योगदान है। ध्यान रखिएगा, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी देख, दिख रहे हैं आपको, बुलंद नजर, दबंग, कितने इंच का सीना बताया था? 56 इंच का सीना, बिल्कुल है यार, बिल्कुल है, मान गए। भारत सरकार ने भारत संयुक्त राष्ट्र विकास साझेदारी निधि में पंद्रह दशमलव फोर से फोर सिक्स मिलियन डॉलर का योगदान दिया। इस पंद्रह दशमलव फोर सिक्स मिलियन अमेरिकी डॉलर की राशि में 6 मिलियन डॉलर की क्या है, समग्र निधि भी शामिल है इसमें, जिसमें सभी विकासशील देश जो है वो साझेदारी के साथ क्या करेंगे, पात्र हो जाएंगे, और अन्य जो 9.46 मिलियन डॉलर है सभी सामान्य राष्ट्रमंडल देशों को समर्पित हो जाएंगे। इस साझेदारी निधि का जो प्रबंधन है वो कौन करेगा, यूनाइटेड नेशन, याद रखिएगा, संयुक्त राष्ट्र कार्यालय द्वारा दक्षिण दक्षिण सहयोग यूनोस यूएनओ एसएससी के लिए किया जाता है। जी हां, ध्यान रखना, वर्ष 2017 में इस फंड की स्थापना के बाद से 55 परियोजनाओं और जो प्रस्ताव हैं टोटल कुछ गड़बड़ चल रहा है आज, कोई बात नहीं, फुल स्क्रीन में नहीं दिख रहा है, कोई दिक्कत नहीं है ना। प्रस्तावों का अब तक स्वीकार जो है वो किया जाएगा। इसी के साथ अगर हम देखें यहाँ पे संयुक्त राष्ट्र की स्थापना 24 अक्टूबर 1945, तो कितनी अमेरिकी डॉलर राशि, वो प्रश्न बनता है। यहां पे एक और प्रश्न बनता है, संयुक्त राष्ट्र की स्थापना 24 अक्टूबर 1945 संयुक्त राष्ट्र अधिकार पत्र पर 50 देशों के हस्ताक्षर होने के साथ हुई थी। इसी के साथ वर्तमान में संयुक्त राष्ट्र में एक सौ तिरानवे देश हैं। जी हाँ, मुख्यालय न्यूयॉर्क संयुक्त राज्य, बिल्कुल याद रखें। अध्यक्ष यहाँ के महासचिव जो है एंटोनियो गुटेरस है। इतनी बार बता चुका हूं कि आप खुद समझ गए होंगे कि सर बोलते हैं ना कि रटना नहीं है, समझना है, उस आदर्श वाक्य को फॉलो करें, ठीक है, रटना नहीं है, अपने आप याद हो जाएगा। क्या 1945 जो बच्चे बच्चे पिछले दो दो महीने से मेरा करंट अफेयर देख रहे हैं, सुबह आठ बजे वाली क्लास तीन महीने से, क्या उन बच्चों को पता नहीं संयुक्त राष्ट्र की स्थापना कब हुई? आराम से आंख बंद करके नींद में भी पूछ लो, बिना रटे याद है। और वो जो बिना रटे याद होता है ना, वो कभी भूलते नहीं है हम, ध्यान रखना। 1945, एक सौ तिरानवे देश, न्यूयॉर्क संयुक्त राज्य यहाँ मुख्यालय है, महासचिव एंटोनियो गुटेरस है। देश में पहली बार 12 अगस्त से मध्य प्रदेश में लगेगी वर्चुअल पासपोर्ट की अदालत। कौन सी अदालत? वर्चुअल पासपोर्ट, क्षेत्रीय पासपोर्ट अधिकारी, बिल्कुल ध्यान दे, ऐसा करने वाला मध्य प्रदेश देश में पहला राज्य होगा। सबसे पहली चीज तो यही हो जाती है यहाँ पे। कोरोना संक्रमण के चलते मार्च और जून 2020 में आयोजित होने वाली जो पासपोर्ट अदालत है उनको रद्द करना पड़ा था। वर्चुअल पासपोर्ट अदालत करीब एक महीने तक हर वर्किंग डे पर आयोजित होगी। इसमें रोजाना 100 से 150 आवेदक को अटेंड किया जाएगा और इसी के साथ इस वर्चुअल अदालत में अधिकारियों की एक टीम 12 अगस्त 2020 से 918 डिजिट के साथ समाप्त होने वाले 198 918 डिजिट समाप्त होने वाले मोबाइल नंबर से आवेदक के रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर पर व्हाट्सएप वीडियो कॉल करेगी। बिल्कुल, बहुत अच्छा, 918 से समाप्त होने वाला, ठीक है। चलिए देखो, मध्य प्रदेश राज्य की राजधानी भोपाल है, बिल्कुल। गठन 1 नवंबर 1956, मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान जी, बिल्कुल। यहाँ पे राज्यपाल आनंदीबेन पटेल, अभी लालजी टंडन थे, उनका लंबी बीमारी के साथ वो हॉस्पिटलाइज थे, अस्पताल में भर्ती थे और उनका निधन हो गया था। और निधन के बाद, और जब वो एडमिट थे तभी एडिशनल गवर्नर जो आनंदीबेन पटेल, उनको मध्य प्रदेश का भी एडिशनल गवर्नर जो है वो नियुक्त किया गया था, एडिशनल चार्ज दिया गया था। अब वो एडिशनल चार्ज के साथ परमानेंट अभी जो गवर्नर की पोस्ट है वो आनंदीबेन पटेल ही देख रही है। और यूपी की गवर्नर भी हैं ये। और जब यूपी पे गवर्नर इनको बनाया था और लालजी टंडन मध्य प्रदेश के गवर्नर नियुक्त हुए थे, उससे पहले आनंदीबेन पटेल ही मध्य प्रदेश की गवर्नर थी। और पहली बार जब गवर्नर बनी वो तो मध्य प्रदेश में ही नियुक्ति हुई थी उनकी, ये याद रखना। पहले वो गुजरात की पहली मुख्यमंत्री मंत्री थी, याद रखिएगा, महिला मुख्यमंत्री। उपभोक्ताओं का भरोसा जुलाई में गिरकर अब तक के रिकॉर्ड का निचले स्तर पर है, ध्यान रखना। चार्ट कंज्यूमर कॉन्फिडेंस इंडाइसेस, याद रखिएगा इस इंडाइसेस को। RBI, reserve bank of India, कौन है गवर्नर? शक्तिकांत दास जी है। इसकी स्थापना कब हुई जरा कमेंट सेक्शन में रेगुलर बच्चे बताइएगा जल्दी से फटाफट। <clears throat> चलो, कंज्यूमर कॉन्फिडेंस इंडेक्स और गिरकर तिरपन दशमलव आठ का जो रिकॉर्ड है उस रिकॉर्ड के निचले स्तर पर आ चुका है, आ गया है। बिल्कुल इंडेक्स 100 से जितना नीचे रहता है, मतलब ये जो इंडेक्स है ना, इस इंडेक्स की विशेषता क्या है कि 100 से जितना नीचे रहता है तो माहौल उतनी ही अधिक क्या होता है, निराशाजनक या निराशा का पता चलता है जी, उतना ही अधिक निराशा का पता चलता है। और 100 से जितना ऊपर रहता है माहौल में उतनी ही अधिक आशा का पता चलता है। देखो, आशा हमेशा बनाए रखें, ये मैं बार-बार और जितने भी मोटिवेशन कोट देते हैं, मोटिवेशनल वीडियो बनाते हैं, वीडियो आते हैं, वो भी यही बोलते हैं कि आशा जो है ना, इसको लगातार आप बना के रखें, आशा को कभी कम नहीं होने दें, आशा को कभी खत्म नहीं होने दें, आशा बरकरार रखें। मौजूदा आर्थिक स्थिति, रोजगार की स्थिति और अपनी कमाई को लेकर उपभोक्ताओं का भरोसा मई के मुकाबले काफी नीचे गिर गया। आरबीआई ने यह सर्वेक्षण देश के 13 से ज्यादा शहरों में 5000 से ज्यादा परिवारों के बीच किया, उससे यह पता चला कि ये आंकड़ा जो है वो 100 से नीचे आ गया। मई में जितनी उम्मीद थी, जितनी आशा थी, सोच रहे थे एक महीना 14 दिन का लॉकडाउन, 30 दिन का लॉकडाउन, एक महीना, 2 महीना, अब तो लॉकडाउन भी खुल गया यार, बट कारोबार जो है ना पूरी तरह से चक्री बन गया। बट ये ध्यान रखें कि कोई भी चीज खत्म होती है तो उससे बेहतर चीज का निर्माण होता है, याद रखना। और एग्जाम्पल है, सर्च करना, गूगल कर लेना, जापान पूरी तरह से खत्म हो गया था, उसके बाद क्या जापान बना, सर्च कर लेना, जापान की कहानी पता चल जाएगा। तो सब कुछ खत्म होना भी एक अच्छा संकेत होता है। भारतीय रिजर्व बैंक भारत का केंद्रीय बैंक, यह भारत के सभी बैंकों का राजा है। स्थापना 1 अप्रैल 1935, मुख्यालय मुंबई महाराष्ट्र, और गवर्नर शक्तिकांत दास जी है। मोर देन सफिशिएंट, इतनी जानकारी वैसे सभी को पता। तीसरा मोती, श्रीलंका संसदीय चुनाव में महिंद्रा राजपक्षे की महिंद्रा राजपक्षे की पार्टी एसएलपीपी को भारी बहुमत मिला। ध्यान रखिएगा, श्रीलंका के आम चुनाव में जो राजपक्षे परिवार है, श्रीलंका पीपुल्स पार्टी एसएलपीपी ने बहुत ही जबरदस्त जीत हासिल की और 225 सीट में से 145 पर जीत मिली। सहयोगी दलों के साथ उसने 150 सीटों पर कब्जा किया और इन नतीजों के बाद अब महिंद्रा राजपक्षे पीएम बने रहेंगे। गौर फरमाइएगा बच्चों, क्या बोला? बने रहेंगे मतलब वही है प्रधानमंत्री और वही वापिस से चुन लिए गए, जैसे कि नरेंद्र मोदी जी है। वो बता दूंगा मैं आपको कि नरेंद्र मोदी जी कब तक प्रधानमंत्री रहे, रहेंगे। महिंदा राजपक्षे की पार्टी वैसे सभी जानते हैं, बाहर से नहीं बोले अंदर से सब जानते हैं कि कितने सुरक्षित हाथों में देश का नेतृत्व है। पहले राष्ट्रपति चुनाव भी जीती थी, इसके बाद उनके छोटे भाई गोतबाया राजपक्षे ने 18 नवंबर को राष्ट्रपति पद की शपथ ली थी। पूर्व प्रधानमंत्री रानिल विक्रमसिंघे की यूनाइटेड नेशन पार्टी को सिर्फ एक सीट मिली, वह पांचवें नंबर पर रही। खुद विक्रमसिंघे हार गए। बिल्कुल, बहुत बढ़िया। श्रीलंका भारत के दक्षिण में स्थित है। कहां स्थित है? उत्तर, दक्षिण, पूर्व, पश्चिम। बिल्कुल, किधर स्थित है? इधर स्थित है ना दक्षिण श्रीलंका। दूरी भारत से मात्र 31 किलोमीटर है। राजधानी जयवर्धनेपुरा कोटे, वर्तमान पूर्व राजधानी कोलंबो थी। राष्ट्रपति गोटाबाया राजपक्षे। मुद्रा श्रीलंकाई राज रुपया है इसका। बिल्कुल अगला मोती आपके सामने, जल्दी तो नहीं हो रहा ना? <clears throat> देखो क्या है ना यार कि 10 प्रश्न भी करना है, एमपीजीके की क्लास भी है, तो आधा घंटा हम मान के चलते, समय भी आपका नहीं वेस्ट हो, क्योंकि रोज देना है, एक दिन भी चाहे कुछ भी हो जाए। यार देखो मैं अवेलेबल नहीं हूं लाइव तो भी आपको रिकॉर्डिंग बता रहा हूं ना, सारी न्यूज तो बता रहा हूं, पूरा रात में किया, कोई बात नहीं, जितने मोती समेटे थे सारे सुबह आपके सामने पेश कर दिए मैंने। चलो, हरियाणा में परिवार पहचान पत्र पीपीपी योजना शुरू। मुख्यमंत्री मनोहर लाल खट्टर ने मंगलवार को पंचकुला में 20 परिवारों को परिवार पहचान पत्र देकर इस योजना का शुभारंभ किया। परिवार पहचान पत्र का उद्देश्य हरियाणा में सभी परिवारों का एक प्रामाणिक, सत्यापित और विश्वसनीय डेटाबेस तैयार करना है और इसके साथ सभी कल्याणकारी जो योजनाएं हैं उनसे जोड़ा जाएगा, ताकि हर परिवार को सभी सरकारी योजनाओं के लाभ विश्वसनीयता के साथ मिलते रहे। व्यक्ति के पहचान के लिए आधार कार्ड है, परिवार पहचान पत्र परिवार की पहचान है, इसमें एक क्लिक से पूरा डेटा मिल जाएगा। बिल्कुल, एक one ration one nation one ration वाला भी कॉन्सेप्ट आया था, मैं न्यूज लेके आया था अभी दो दिन पहले की ही बात है। जी हाँ, चलिए, हरियाणा उत्तर प्रदेश भारत का एक राज्य है, ध्यान रखना, उत्तर भारत का, उत्तर प्रदेश में, जिसकी राजधानी चंडीगढ़, चंडीगढ़ खुद एक केंद्र शासित प्रदेश है।
प्रति व्यक्ति आय के आधार पर देश का दूसरा सबसे धनी राज्य है। गठन एक नवंबर, पहला बताते जाइएगा, आए हैं तो। उन्नीस मुख्य, देखो कोई भी दूसरा, तीसरा, चौथा, पांचवा जो भी बात करे ना, पहला दिमाग में आना चाहिए आपके ना, ये ध्यान रखिए। क्या आना चाहिए? पहला दिमाग में आना चाहिए कि यार कहीं ना कहीं, और जब आपने इसको अगर स्किप कर दिया कि पहला क्या है, अगर उसको स्किप कर दिया आपने तो ध्यान रखना ये समस्या पैदा कर देगा कभी न कभी आगे भविष्य में, इसलिए समस्या का रोल रखना ही नहीं है, ठीक है। मनोहर लाल खट्टर जी, मैंने बताया था हरियाणा के आ, क्या है मुख्यमंत्री, सत्यदेव नारायण आर्य जी जो है वहां के राज्यपाल है। बहुत। प्रदीप कुमार जोशी को बनाया गया यूपीएससी का नया अध्यक्ष। कलेक्टर बनना है तो UPSC, union public service commission, बिल्कुल बहुत बच्चों का सपना होता है। यूपीएससी का अभी अभी रिजल्ट आया यार थोड़े से दिन पहले, एक दो तीन चार दिन पहले, और जिसने टॉप किया होगा हर बच्चे ने उसका नाम देखा होगा। टॉप टेन में आना, टॉप में रैंकिंग बनाना, टॉप हंड्रेड में आना, सभी का सपना होता है। पर कहीं ना कहीं अगर सच्चाई से सामना हो तो यही है कि यार जो लगातार मेहनत तो सब करते हैं और करना भी चाहते हैं, पर सही दिशा में हो और धैर्य बना के रखे। यहाँ समस्या ये पैदा हो जाती कि एक महीने भी अगर डेट आगे पीछे हुई ना तो बच्चे अपना धैर्य खो देते हैं और तैयारी को बंद कर देते हैं। यूपीएससी क्रैक करने के लिए और रैंक लाने के लिए भले आपका सिलेक्शन एक साल में हो जाए, पर टारगेट कम से कम तीन साल का रखेंगे ना तो आपके दिमाग को भी शांति मिलेगी और तैयारी भी अच्छी होगी। और एक बार मान लो प्री नहीं निकली, मेंस नहीं निकली, तो आगे भी आप दे पाएंगे, क्योंकि टारगेट ही तीन साल का है। इवन मैं तो बोलता हूं पांच का रखो, कोई बात नहीं, हाँ अपना हंड्रेड परसेंट दो हर साल, पहले ही साल हंड्रेड परसेंट दो, पर टारगेट पांच साल का लेके चलो, बिल्कुल कोई दिक्कत नहीं है उसमें। होता है, वक्त लगता है, फिर उसके बाद जो पोस्ट मिलती है उसका आनंद बताओ मेरे को क्या होता है, सब समझते हैं। शिक्षाविद प्रोफेसर प्रदीप कुमार जोशी को संघ लोक सेवा आयोग जो है उसका अध्यक्ष नियुक्त किया। अरविंद सक्सेना का स्थान लेंगे वो, अरविंद सक्सेना अभी अध्यक्ष थे, उनका स्थान लेंगे। यूपीएससी अध्यक्ष के रूप में अपना कार्यकाल पूरा कर चुके हैं वो। जोशी जी जो छत्तीसगढ़ और मध्य प्रदेश लोक सेवा आयोग दोनों के अध्यक्ष हैं, मतलब मध्य प्रदेश लोक सेवा आयोग MPPSC, छत्तीसगढ़ लोक सेवा आयोग दोनों जगह के अध्यक्ष हैं। कौन? जोशी जी, ये कुमार जोशी जी, ये वहां से वहां चले जाएंगे। तो अब आपको भी MPPSC के साथ साथ यूपीएससी का Subscription लेके कलेक्टर की तैयारी करनी चाहिए, मेरे हिसाब से करनी चाहिए, डरना नहीं चाहिए।
तौर पर शामिल हुए थे 2015 में। यूपीएससी के अध्यक्ष के रूप में उनका कार्यकाल 12 मई 2021 तक रहेगा। चलिए, यूपीएससी देश के नौकरशाह, जी हां, सिविल सर्विसेज जो होती है, प्रशासनिक सेवा, सबसे टॉप मोस्ट राजनयिकों का चयन करने के लिए सिविल सेवा परीक्षा आयोजित करता है। मुख्यालय नई दिल्ली में है, स्थापित 1 अक्टूबर 1926 में हुआ था। जब बोला गया था ना, ये क्या बोला गया था कि अब भारत के लोग भी परीक्षा दे पाएंगे। अंग्रेज बोला था नियुक्ति होगी, अलग से परीक्षा होगी, एक साथ परीक्षा देके वो भी सरकारी नौकरी पा सकते हैं। वो सन कौन सा है जो अंग्रेजों ने चालू किया था? चलिए, पहला प्रश्न, भारत सरकार ने भारत संयुक्त राष्ट्र विकास साझेदारी जो निधि है उसमें कितने मिलियन अमेरिकी डॉलर का योगदान दिया? जल्दी से बताओ फटाफट, फास्ट। बोला था मैंने याद रखना ना, मिलियन डॉलर अमेरिकी मिलियन डॉलर याद रखना था आपको। चलो जल्दी से बताओ इसका उत्तर। 15.46 मिलियन अमेरिकी मिलियन अमेरिकी डॉलर, बिल्कुल पूरी डिटेल यहां है। देश में पहली बार किस राज्य में वर्चुअल पासपोर्ट अदालत, बहुत अच्छे से याद हो जाना चाहिए और कभी भूलना नहीं चाहिए आपको, क्योंकि रटा नहीं है, हमने समझा है। कौन सा है वो स्टेट? राजस्थान, मध्य प्रदेश, केरल या फिर गुजरात? फटाफट, बहुत बढ़िया, मध्य प्रदेश सभी को याद है बच्चों, आंसर देते रहना है, है ना। देश में पहली बार मध्य प्रदेश में वर्चुअल पासपोर्ट का आयोजन किया जाएगा, बिल्कुल बोला था मैंने, मार्च से जून तक आयोजित होगा ये। आरबीआई के अनुसार जुलाई 2020 में कंज्यूमर कॉन्फिडेंस इंडेक्स जो है वो गिरकर कितने स्तर पर आ गया? याद रखना, क्या याद रखोगे? कल रविवार है और रविवार में आठ दिन का पूरा सात दिन का रिवीजन होता है सुबह आठ बजे। पचास प्रश्न हम करेंगे कल की क्लास में, याद रखिएगा, और वो क्लास मिस नहीं करना, क्योंकि यार वही तो बताएगी कि हमने सात दिन में पढ़ा तो कितना हमको आता है। जी, वो बहुत जरूरी होती है रविवार की क्लास, ठीक है। चलिए, पचास, पचपन, बहत्तर या फिफ्टी थ्री पॉइंट एट, तो जी हाँ fifty three point eight is the right answer. चलिए चौथे नंबर का प्रश्न है, श्रीलंका के आम चुनावों में श्रीलंका पीपुल्स पार्टी एस एलपीपी को कितनी सीटों पर जीत मिली? जी हाँ, राष्ट्रपति प्रधानमंत्री पहले से उस परिवार के हैं, इस पार्टी के मेंबर हैं, उन्हीं को वापस जीत मिली और वो ही वापस से प्रधानमंत्री बने राजपक्षे परिवार के ही। 145 टोटल उनको सीट मिली। बिल्कुल ध्यान रखें, आम चुनाव हुए, इसमें जो महिंदा राजपक्षे हैं वो पीएम बने रहेंगे, पहले भी पीएम हैं, अभी भी बने रहेंगे। हाल ही में किस राज्य ने परिवार पहचान पत्र योजना का शुभारंभ किया? जी हाँ, क्या है? मध्य प्रदेश, गुजरात, उत्तर प्रदेश या फिर हरियाणा?
ज्यादा जल्दी तो नहीं हो रहा ना बच्चों? नहीं हो रहा होगा वैसे। कमेंट सेक्शन में एक बार सबके सब जय हिंद लिखे बहुत अच्छे से। सभी हमारे बच्चे बहुत ही लाल लालियां, जी हाँ हमारे लाल हैं सभी और लालियां हैं, बिल्कुल पढ़ते रहें लगातार, आनंद आता रहेगा। तो ये है Haryana is the right answer. Haryana की राजधानी बता दो जल्दी से मेरे को। मनोहर लाल खट्टर जी जो है वो कहाँ के मुख्यमंत्री है? मनोहर लाल खट्टर जी हरियाणा के मुख्यमंत्री हैं। बिल्कुल याद नहीं करना है, बार बार दोहराना है, बस रटना नहीं है। चलिए, हरियाणा की राजधानी चंडीगढ़ जो अपने आप में क्या है, पहले से केंद्र शासित प्रदेश है। लोक सेवा आयोग का नया अध्यक्ष नियुक्त किया गया, किसको? प्रदीप कुमार जोशी जी, नवीन कुमार झा को, विनय सहस्त्रबुद्धे को या फिर अजीत त्यागी जी को? तो प्रदीप कुमार जोशी जी को UPSC union public service commission का अध्यक्ष बनाया गया। वो कहां पे है, थे, कहां से गए वो? वो मध्य प्रदेश और छत्तीसगढ़ की जो लोक सेवा आयोग है उसके अध्यक्ष थे और वहां से उनको पोस्टिंग जो है वहां तक कर दी है, यूपीएससी के अध्यक्ष बना दिए गए हैं और वो 2021 तक उस पद पे रहेंगे। चलिए, अरविंद सक्सेना का स्थान लेंगे। ये भी बहुत जरूरी है कि कहां से आ रहे हैं और कहां से ले रहे हैं। जी हाँ बच्चों, आज थोड़ा सा जल्दी जो है वो कामकाज अपना हो गया है और इस कामकाज के तहत अगर हम देखें यहाँ पे तो यार जी कोई बात नहीं, ठीक है। चलिए इसी के साथ Unacademy लर्निंग ऐप इंस्टॉल कर लें। हो गया, जितने भी प्रश्न हुए हैं मजा आ गया आपको। कल की क्लास देखिए, कल पूरे 50 प्रश्न है 8 बजे, ठीक है। SJLIVE कोड यूज करें, ये ऐप इंस्टॉल कर लें, गोल सिलेक्ट कर लें, कोई भी परीक्षा दे रहे हो SJLIVE कोड, इस कोड से क्या मिलता है आपको? SJLIVE, जी इस कोड से आपको मिलता है 10% का डिस्काउंट। जी हाँ, पूरी कंप्लीट क्लास पीडीएफ, बस करना क्या है, 12 मंथ सिलेक्ट करना, 24 मंथ सिलेक्ट करना है और 7560 दो साल का, और टारगेट बड़ा रखो, कुछ अच्छा मिलेगा, धैर्य बना के रखो, ठीक है। चलिए SJLIVE, उसके बाद कुछ भी समस्या आए व्हाट्सएप करें, मैसेज करें और यहाँ पे मेरे से पूछ लें, ठीक है, इस नंबर पे। क्लियर? चलिए थैंक यू वेरी मच। कैसी लगी क्लास जरा कमेंट सेक्शन में बताते जाइएगा। कल की क्लास कोई भूलिएगा नहीं। और मंडे से एक और खुशखबरी है कि 5 बजे मैथ्स की क्लास, स्पेशल क्लास चलेगी Unacademy लर्निंग ऐप पे, जिसमें प्रैक्टिस ही प्रैक्टिस करेंगे टॉपिक वाइज। और 6 बजे महा शो होगा, शो मतलब काय का शो, करंट अफेयर और जनरल नॉलेज का, शाम को 6 बजे महा एपिसोड चलेगा, मतलब पूरा detail MPPSC pre, mains, SSC, banking, जितनी भी परीक्षा है सभी परीक्षाओं के लिए कंप्लीट क्लास के साथ मैं Sanmati Jain आपको पढ़ाऊंगा। तो ऐप इंस्टॉल नहीं करी है, ऐप इंस्टॉल कर लें, उसमें गोल सिलेक्ट कर लें अपना, फिर Sanmati Jain सर्च करें उसमें और वहां पे फॉलो कर लें, मेरी सारी की सारी क्लास आपको वहां मिल जाएगी, ठीक है। चलिए थैंक यू वेरी मच।